एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricket11master। तो अभी हम बात करने वाले हैं बांग्लादेश और अफगानिस्तान के बीच में होने वाले दूसरे ओडीआई मुकाबले की। पहला ओडीआई मुकाबला अफगानिस्तान, अ, डकवर्थ लुईस मेथड से जीती थी, पर बॉलिंग बहुत बढ़िया रही थी अफगानिस्तान की, आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस रही थी। 8 तारीख मतलब आज के दिन 1:30 बजे आपको ये मैच रहु-, जहूर अहमद, अ, चौधरी स्टेडियम चित्तग्राम में ही आपको मैच लाइव देखने को मिलेगा। जोन सा मुकाबला पिछले मुक-, अ, पिछले ग्राउंड के ऊपर हुआ था, सेम ग्राउंड के ऊपर ये वाला मुकाबला भी होगा और अगला भी जो मुकाबला वो इसी ग्राउंड के ऊपर होने वाला है। pitch report की अगर आप बात करो, वैसे बैटिंग पिच है, पर आपने पिछला मुकाबला देखा कि बांग्लादेश, अ, स्पिनर्स अफगानिस्तान स्पिनर्स को नहीं खेल पाए और ज़्यादा विकेट जो है वो स्पिनर्स नहीं ली हैं। अ, 5-6 विकेट यहाँ पर स्पिनर्स ने ली थी पिछले मुकाबले में अफगानिस्तान के, और 3 विकेट ली थी वो ली थी भैया, अ, फजल हक फारूकी ने, और एक और विकेट जो गई थी शायद वो रनआउट गई थी। तो इतना ध्यान रखो कि यहाँ पर आपको बैटिंग करना थोड़ा सा ज़्यादा मुश्किल होने वाला है, क्योंकि अगर आप एवरेज स्कोर भी देखोगे ना तो 148 ही है इस पिच का, ज़्यादा है नहीं इस पिच का एवरेज स्कोर। अब अगर आप, अ, वेदर रिपोर्ट की बात करो, ज़्यादा कुछ चांसेस हैं नहीं रेन के, अ, पिछले मुकाबले में भी नहीं थे, बट कुछ कुछ रेन आपको देखने को मिली, हो सकता है आज भी आपको कुछ कुछ रेन देखने को मिले। स्कोर रिकॉर्ड्स की अगर आप बात करो, 25 मुकाबले खेले गए हैं, हाईएस्ट स्कोर अगर आप देखोगे on an average first inning score देख लो पहले, 208 रन है, ठीक है। हाईएस्ट स्कोर 409 है और लोएस्ट यहाँ पर 44 का है। परफॉर्मेंस अगर आप देखोगे तो पहले बैटिंग करने वाली टीम 10 मुकाबले जीती है और चेस करते हुए टीम 15 मुकाबले जीती है। पिछले मुकाबले में भी आपको यही देखने को मिला, चेस करते हुए टीम अपना मुकाबला जीत कर आई है। बांग्लादेश 169 पर 9, अ, पर, परफॉर्मेंस अगर आप देखो तो इतनी ज़्यादा बढ़िया रही नहीं। तमीम इकबाल पिछले 3-4 दिन में बहुत ज़्यादा लाइमलाइट में है बांग्लादेश में। क्यों? क्योंकि पहले रिटायरमेंट ली, फिर प्राइम मिनिस्टर के साथ मीटिंग हुई, फिर रिटायरमेंट अपनी वापस ले ली है और आज के मुकाबले में अवेलेबल है तो खेलेगा, मोस्ट प्रोबेबली खेलेगा। पिछले मुकाबले में कप्तानी कर रहा था, इस मुकाबले से लिटन दास को कप्तानी दे दी गई है और मेरे हिसाब से मोस्ट प्रोबेबली लिटन दास ही कैप्टनसी करने वाला है आज के मुकाबले में। हेड टू हेड अगर आप देखो, 8 मुकाबले खेले हैं, 304 रन, हाईएस्ट स्कोर 118, एवरेज 38 का है, बट अभी के लिए इंजरी में है और इस वजह से फॉर्म में नहीं है इस ग्राउंड के ऊपर। वैसे 19 मुकाबले खेले हैं, 35 की एवरेज इस टीम के खिलाफ इस ग्राउंड के ऊपर 3 मुकाबले सिर्फ और सिर्फ 10 की एवरेज, इसीलिए इस प्लेयर को ड्रॉप कर सकते हो। पिछले 4 मुकाबले आप देख लो, इतनी ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस रही नहीं है। पिछले मुकाबले में 13 रन पर आउट हो गया था, ओपन करा था। लिटन दास 6 मुकाबले खेले हैं, 286 रन इस टीम के खिलाफ, एवरेज 47 बहुत बढ़िया। इस ग्राउंड के ऊपर 9 मुकाबले 42 की एवरेज, इस टीम के खिलाफ इस ग्राउंड के ऊपर 3 मुकाबले 74 की एवरेज। लिटन दास आउटस्टैंडिंग फॉर्म में है, आराम से ट्राई कर सकते हो क्योंकि इस प्ले-, टीम के खिलाफ हमेशा बढ़िया परफॉर्म करा है, इस ग्राउंड के ऊपर हमेशा बढ़िया परफॉर्म करा है, इस टीम के खिलाफ इस ग्राउंड के ऊपर बहुत बढ़िया परफॉर्म करा है। पिछला मुकाबला छोड़ दो, 26 रन की पारी खेल कर आया है, ओपन करा है। फिर उसके बाद अगर आप शांतो की बात करो, शांतो की फॉर्म देख लो भैया, ये चाहे डोमेस्टिक में ओडीडी के ये stats हैं, बट स्टिल इस ग्राउंड के ऊपर दो मुकाबले 36 की एवरेज, इस टीम के खिलाफ दो मुकाबले सिर्फ और सिर्फ साढ़े छः की एवरेज है। बट आप रिसेंट स्कोर के हिसाब से अगर प्लेयर पिक करना चाहते हो तो शांतो बहुत बढ़िया फॉर्म में है, 12 रन की पारी आपको पिछले मुकाबले में खेल कर देकर गया है। फिर उसके बाद शकीबुल हसन की अगर आप बात करो, left hand batsman, left arm orthodox bowler, 10 मुकाबले खेले हैं इस टीम के खिलाफ, 288 run, highest score 63, average 28, strike rate अगर आप देखो 80, विकेट 23, 4 विकेट हॉल 3 बार। इस ग्राउंड के ऊपर 21 मुकाबले 27 की एवरेज के साथ रन जो कर रखे हैं वो 472, विकेट 41 चटकाई हैं और 4 विकेट हॉल 3 बार। इस टीम के खिलाफ 3 मुकाबले खेले हैं, सिर्फ और सिर्फ 20 की एवरेज है इस ग्राउंड के ऊपर। जो एक सीरीज़ इनकी हुई थी इसी ग्राउंड के ऊपर, वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ 20 की एवरेज और 5 विकेटें चटकाई हैं। ए कहीं पे भी 3 विकेट हॉल नहीं है, कहीं पे भी 4 विकेट हॉल नहीं है इसका। पिछले मुकाबले में भी आपने देखा 5 ओवर करवाए, 1 विकेट चटकाई, 15 रन की पारी खेली, क्योंकि सामने वाली टीम अफगानिस्तान की टीम ने शकीबुल हसन को बहुत सोच समझ कर खेला है कि उन्हें पता है कि भैया एक या दो ही स्पिनर्स हैं इनके पास, तो उनको आराम से खेल जाएंगे तो आराम से हम अपने रन्स बना सकते हैं। टी हैरीडे एक मात्र ऐसा प्लेयर है जिसने पिछले मुकाबले में बहुत बढ़िया परफॉर्म करा बांग्लादेश के लिए, 51 रन की पारी, और बाद में इसने ये भी बोला था कि पिच इतना कुछ ज़्यादा खास नहीं कर रही थी, बस हमने सामने वाले स्पिनर्स इतने बढ़िया तरीके से नहीं खेले। इसकी अगर आप परफॉर्मेंस भी देखो तो पिछले 6 मुकाबलों में 3 हाफ सेंचुरी आपको देखने को मिली हैं। फिर उसके बाद मुशफिकुर रहीम, अभी के लिए इस प्लेयर को मत सेलेक्ट करो। इस ग्राउंड के ऊपर अगर आप देखो तो भैया 22 मुकाबले 44 की एवरेज, इस टीम के खिलाफ 3 मुकाबले जो खेले थे इस ग्राउंड के ऊपर 32 की एवरेज, और इस टीम के खिलाफ अगर टोटल मुकाबलों की बात करो 10 मुकाबले 36 की एवरेज। परफॉर्मेंस ठीक ठाक रही है रहीम की, कोई दिक्कत नहीं है, बट अभी के लिए आ, मैं पिक नहीं करूंगा क्योंकि नीचे आ रहा है और अभी मुझे इतना ज़्यादा कुछ खास लगा भी नहीं है पिछले मुकाबले में। अफीफ हुसैन की अगर आप बात करो, 5 मुकाबले खेले हैं इस ग्राउंड के ऊपर, 93 रन हाईएस्ट स्कोर रहा है, एवरेज 44। इस ग्राउंड के ऊपर इस टीम के खिलाफ 3 मुकाबले, एक मुकाबले में 93 रन और बचे हुए 2 मुकाबलों में भैया जो रन्स थे वो करे हैं टोटल 111 रन, 2 ओवर्स करवाए, 1 विकेट चटकाई। Afif Hossain as a batsman ही खेलता है, बॉलिंग बहुत कम करवा रहा है आजकल। फिर उसके बाद मेहदी हसन मिराज की अगर आप बात करो, पिछले मुकाबले में बॉलिंग करने का मौका नहीं मिला, बट मिडल ओवर्स में आकर आपको बॉलिंग करवा कर देकर जाएगा। 6 मुकाबले खेले हैं इस टीम के खिलाफ, 48 की एवरेज है सरप्राइजिंगली, क्योंकि 81 जो है एक मुकाबले में करा था, not out रहा था और 3 विकेट चटकाई हैं, सिर्फ और सिर्फ 3 विकेट इस टीम के खिलाफ। इस ग्राउंड के ऊपर 7 मुकाबले खेले हैं, 31 की एवरेज है, उसी में हाईएस्ट स्कोर जो आया था वो इसी ग्राउंड के ऊपर आया और वो भी इसी टीम के खिलाफ आया है। आठ विकेट चटकाई हैं इस ग्राउंड के ऊपर और इस टीम के खिलाफ तीन मुकाबले तीन विकेट। मेहदी हसन मिराज को आप ड्रॉप करना चाहते हो, आप ड्रॉप कर सकते हो। इसकी जगह और भी बढ़िया प्लेयर्स जैसे टी हेरिडे को पिक कर सकते हो या नहीं तो या नहीं तो ऑप्शंस आपके पास और भी रहेंगे। तस्किन अहमद का एक ऑप्शन आपके पास रहेगा। सात मुकाबले इस टीम के खिलाफ, चार विकेट हॉल एक बार विकेट्स अगर आप देखो बारह चटकाई हैं इस ग्राउंड के ऊपर, छः मुकाबले सात विकेट इस टीम के खिलाफ, इस ग्राउंड के ऊपर तीन मुकाबले चार विकेट, पिछले मुकाबले में पाँच ओवर करवाए एक विकेट चटकाई है। हसन महमूद सात ओवर करवाए पिछले मुकाबले में, स्टार्टिंग में आकर बॉलिंग करवाई, विकेटलेस रहा है, बट अभी के लिए रिसेंट बहुत बढ़िया फॉर्म में चल रहा है ये प्लेयर। फिर उसके बाद मुशफ़िकुर रहीम की अगर आप बात करो, रहमान की बात करो, पाँच मुकाबले इस टीम के खिलाफ आठ विकेट, इस ग्राउंड के ऊपर आठ मुकाबले ग्यारह विकेट और इस टीम के खिलाफ तीन मुकाबले चार विकेट, पिछले मुकाबले में चार ओवर करवाए, विकेटलेस रहा है, बट रहमान आपके लिए किसी भी दिन बहुत बढ़िया प्लेयर हो सकता है। नीचे अगर आप आओ तो इबादत हुसैन का एक ऑप्शन रहेगा, अगर टीम खिलाना चाहे दो ओवर्स दो मुकाबले खेले हैं, चार विकेट चटकाई हैं इस ग्राउंड के ऊपर। शरीफुल अभी के लिए टीम नहीं इंक्लूड कर रही है, बट एक बहुत बढ़िया ऑप्शन रहने वाला है। अफगानिस्तान की अगर आप बात करो तो यहाँ पर अगर आप देखोगे पिछला अपना मुकाबला जीत कर आए हैं, डकवर्थ लुईस मेथड से जीत कर आए हैं। गुलबाज ने स्टार्टिंग में आकर बहुत बढ़िया 22 रन की पारी खेल कर देकर गया है, बट रिसेंटली इसकी परफॉर्मेंस इतनी बढ़िया नहीं रही थी। अगर आप इस ग्राउंड के ऊपर की बात करोगे, इस टीम के खिलाफ की बात करोगे, एक मुकाबला खेला, ओ सॉरी तीन मुकाबले खेले हैं, उसमें एक सेंचुरी रही है। एवरेज अगर आप देखो साठ, क्यों? क्योंकि भैया एक मुकाबले में नॉट आउट रहा, बचे हुए दो मुकाबलों की एवरेज आपको दिख जाती है कि क्या है, 120 रन टोटल करें तो 60 की एवरेज। वैसे पिछले मुकाबले में बढ़िया परफॉर्म करके देकर गया है, इसीलिए मैंने पिक कर रखा है। वैसे रिस्की ऑप्शन रहेगा आपके लिए। इब्राहिम जदरान की अगर आप बात करो, right hand batsman, right hand medium fast bowler, इस टीम के खिलाफ एक मुकाबला 19 रन इस ग्राउंड के ऊपर, बट पिछला मुकाबला अगर आप देखो 41 रन की पारी, बहुत बढ़िया समझदार समझदारी वाली पारी आपको देखने को मिली। रिसेंट स्कोर अगर आप इसका देखो तो बहुत आउटस्टैंडिंग है, तो आराम से ट्राई कर सकते हो। रहमत शाह अभी के लिए इस प्लेयर की सिलेक्शन कम है, नौ मुकाबले इस टीम के खिलाफ 71 हाईएस्ट स्कोर, एवरेज 30 की है, बहुत सदी हुई बैटिंग करता है। हेड टू हेड अगर आप देखो तीन मुकाबले चवालीस की एवरेज इस ग्राउंड के ऊपर ही, एक फिफ्टी यहाँ पर इस ग्राउंड पर कर चुका है, बढ़िया परफॉर्मेंस रही है। उसके बाद अगर आप हशमतुल्लाह शाहिदी की बात करो, इस टीम के खिलाफ नौ मुकाबले 28 की एवरेज है, हाईएस्ट स्कोर 72। इस ग्राउंड के ऊपर तीन मुकाबले हाईएस्ट स्कोर 28, एवरेज सिर्फ और सिर्फ 11 की है। पिछले मुकाबले में 9 रन आराम से ड्रॉप कर सकते हो, बट नजीबुल्लाह जदरान एक ऐसा प्लेयर है जिसके ऊपर अभी के लिए इतने ज़्यादा प्लेयर्स ने फोकस नहीं करा है। हेड टू हेड अगर आप देखो नौ मुकाबले 67 हाईएस्ट स्कोर 29 की एवरेज है, बट इस ग्राउंड के ऊपर इस टीम के खिलाफ तीन मुकाबले खेले थे, एवरेज अगर आप देखो 61, उसमें हाईएस्ट स्कोर 67 का रहा था।
बढ़िया परफॉर्मेंस रही थी, आराम से ट्राई कर सकते हो। मोहम्मद नबी पिछले मुकाबले में एक विकेट आपको लाकर देकर गया है, ग्यारह ओवर्स ग्यारह मैचेस इस टीम के खिलाफ 49 रन हाईएस्ट स्कोर, और अगर आप एवरेज देखोगे 23 का है, विकेट 14 चटकाई हैं। इस ग्राउंड के ऊपर तीन मुकाबले दो विकेट, पिछले मुकाबले में एक विकेट आपको लाकर देकर गया है। नबी को आप ड्रॉप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम रहेगी नहीं नबी को ड्रॉप करने में। फिर उसके बाद अजमतुल्ला उमरजाई की अगर आप बात करो, हेड टू हेड इस टीम के खिलाफ दो मुकाबले खेले हैं इस ग्राउंड के ऊपर, एक विकेट चटकाई है, पिछले मुकाबले में भी एक विकेट चटका कर देकर गया है। रशीद खान रिसेंटली एक ही ओडीआई खेला था, वहाँ पर विकेटलेस रहा था, बस पिछले मुकाबले में नौ ओवर करवाया और वहाँ पर बहुत बढ़िया दो विकेट्स आपको लाकर देकर गया है। इस टीम के खिलाफ नौ मुकाबले पंद्रह विकेट, हाईएस्ट स्कोर 57 का। इस ग्राउंड के ऊपर तीन मुकाबले साढ़े चौदह की एवरेज पर पाँच विकेट आपको लाकर देकर गया। फजल हक फारूकी बहुत आउटस्टैंडिंग फॉर्म में है, पिछले मुकाबले में आठ ओवर करवाए, तीन विकेट चटकाई। और अगर आप हेड टू हेड की बात करो तो इस टीम के खिलाफ इस ग्राउंड के ऊपर तीन मुकाबले खेल रखे हैं, छः विकेट और उसमें भी चार विकेट हॉल एक बार। मुजीबुर रहमान नौ ओवर नौ ओवर पिछले मुकाबले में इसने करवाए, दो विकेट चटकाई। हेड टू हेड अगर आप देखो इससे पहले सिर्फ और सिर्फ एक विकेट चटकाई थी पिछली सीरीज़ में, और हेड टू हेड अगर आप बात करो छः मुकाबले सात विकेट। आखिरी प्लेयर जो पिछले मुकाबले में खिलाया गया था वो था सलीम सफ़ी, चार ओवर करवाए, विकेटलेस रहा। और आ, एक प्लेयर और आ सकता है यहाँ पर, हो सकता है इसमें से कोई एक बॉलर ना खेले, तो वहाँ पर अगर आप देखो तो कौन-कौन से प्लेयर्स के ऑप्शन आपके पास बचते हैं। मेरे हिसाब से तो जो आएगा वो नवीद आएगा, बढ़िया ऑप्शन रहेगा नवीद अगर आ जाता है तो हम यहाँ पर इस प्लेयर को ट्राई कर सकते हैं। अभी यहाँ पर हम टीम डिस्कस कर लेंगे। अब अगर आप देखो फाइनल अपडेट जो आपको मिलेगा वो मिलेगा telegram पर। telegram का लिंक आपको कहाँ मिल जाएगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में, प्लस साथ में आपको कमेंट सेक्शन में भी मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा लिंक। विकेट कीपिंग सेक्शन में दो प्लेयर्स हैं, लिटन दास और आर गुलबर्स। दोनों के दोनों बहुत आउटस्टैंडिंग फॉर्म में चल रहे हैं, दोनों के दोनों बहुत बढ़िया हैं अभी के लिए। पिछले मुकाबले में दोनों के दोनों ने अपनी अपनी टीम के लिए इक्वल इक्वल पॉइंट ही लाकर देकर गए हैं। बढ़िया ऑप्शन है, दोनों के दोनों ट्राई कर सकते हो। उसके बाद बैटिंग सेक्शन की अगर आप बात करो, आई ज़दरान अभी के लिए मैंने शांतो को रखा हुआ है। आपको पता है इस टीम के खिलाफ इतना बढ़िया परफॉर्म नहीं करा है, बट इस ग्राउंड के ऊपर बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही है, प्लस साथ में रीसेंट फॉर्म इस प्लेयर की बहुत बढ़िया रही है, इसी वजह से मैंने अभी के लिए इस प्लेयर को ट्राई कर रखा है। रहमत शाह जिसकी सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है, आराम से ट्राई कर सकते हो। टी हैरीडे का एक ऑप्शन आपके पास रहेगा अगर आप ट्राई करना चाहते हो तो। जैसे मैंने आपको बताया नजीबुल्लाह जदरान की एवरेज इस टीम के खिलाफ साठ की है भैया, और बहुत बढ़िया इस ग्राउंड के ऊपर ही साठ की एवरेज है। आराम से खेलता है ये प्लेयर, आराम से आपको खेलता हुआ दिखेगा भी, आराम से ट्राई कर सकते हो अपनी ग्रैंड लीग में। ऑलराउंडिंग सेक्शन में शकीबुल हसन और मेहदी हसन मिराज। मिराज को पिक करना नहीं करना टोटली आपके ऊपर है। मिराज की जगह अगर आप कोई एक्स्ट्रा और प्लेयर लेकर जाना चाहते हो जैसे हसन महमूद या एम रहमान, ये दोनों ऑप्शंस भी आपके पास बढ़िया रहेंगे, क्योंकि एम रहमान आपको डेथ में आकर बॉलिंग करवाकर पक्का ही देकर जाने वाला है।
इस वजह से एक बढ़िया ऑप्शन रह जाता है हमारे लिए। इसके बाद अगर आप बॉलिंग सेक्शन की बात करो, अफगानिस्तान के दोनों के दोनों स्पिनर्स आपको रखने हैं, रशीद खान और मुजीबुल रहमान, फ़कर फारूकी को आप पिक करोगे और तस्किन अहमद। पांचवा प्लेयर जो मैं, जैसे मैंने आपको बताया, रहमान को आप पिक कर सकते हो, एक बढ़िया ऑप्शन रहेगा। वैसे मैंने पिछले मुकाबले मैच महमूद को पिक करा था, ये ऑप्शन भी बढ़िया है क्योंकि इसकी रीसेंट फॉर्म बहुत तगड़ी रही है, बट अभी के लिए पिछले मुकाबले में विकेटलेस रहा, हो सकता है आज के मुकाबले में खेले भी ना, कोई और प्लेयर आपको आता हुआ दिख सकता है। अब अगर आप कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करो, मेरी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी बहुत ज़्यादा रिस्की है। पिछले मुकाबले में आइज़ ज़दरान ने बहुत बढ़िया परफॉर्म करा था, मैंने तब भी वाइस कैप्टनसी इसी को दे रखी थी। और अगर आप देखो रहमत शाह, लिट्टन दास, आर गुलबस, शकीबुल हसन, मेहदी हसन मिराज, रशीद खान, फजल हक फारूकी, तस्कीन अहमद और मुजीबुल रहमान। अपडेट जो भी होगा वो आपको telegram पर मिल जाएगा, telegram का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।